नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel education K eighty six में। दोस्तों, बिहार पंचायतीराज विभाग के बारे में एक बहुत ही बड़ी सूचना निकल कर आई है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी इसके बारे में एक वीडियो में बताया भी था कि जो काउंसलिंग होने वाली है इसकी सत्रह नवंबर और बीस नवंबर को होने वाली है। तो दोस्तों उसी के बारे में हम आज चर्चा करेंगे, क्योंकि आज है सत्रह नवंबर और आज हुई है काउंसलिंग बहुत सारे जिलों में। जी हाँ दोस्तों, बिहार के बहुत सारे ऐसे जिले हैं जहां पर काउंसलिंग हुई है असिस्टेंट, जी हाँ Technical Assistant की। तो जो भी कैंडिडेट ने आज इस काउंसलिंग को अटेंड किया है उनसे मेरी कांटेक्ट हुई है और उन लोगों ने बात करके बताया हमें कि क्या क्या रहा प्रोसीजर आज के काउंसलिंग का, और हम आपको बताएंगे कि बीस नवंबर को क्या क्या लेकर जाना है अपनी काउंसलिंग के लिए। तो जो भी कैंडिडेट का नाम है सेकंड इस काउंसलिंग में वो तैयार रहें, क्योंकि सेकंड काउंसलिंग आ सकती है या नहीं आ सकती है, ये बातें हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। हमारे साथ बने रहिएगा पूरे वीडियो में लास्ट तक। और आपको बता दें कि जो भी कैंडिडेट नए हैं चैनल पे उनसे एक रिक्वेस्ट है कि वो प्लीज चैनल पर जाएं और जब सब्सक्राइब के इस रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जैसे ही आप सब्सक्राइब करते हो एक बेल का नोटिफिकेशन आता है, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको हम ले चलेंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पंचायती राज विभाग की, जहां पर संविदा पर लेखापाल सहायक सह I T सहायक की तकनीकी सहायक की नियुक्ति के बारे में सूचना दी गई थी आपको। तो इस लिंक को जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप रिक्रूटमेंट वाले पेज पे आते हो। वहां पर काउंसलिंग से संबंधित बहुत सारी बातें चल रही थी। ये देखिए, मैं दिखलाना चाहूंगा आपको काउंसलिंग से संबंधित सूचनाएं। इसको क्लिक करना है और क्लिक करके इसका पी डी एफ डाउनलोड करना है। तो जैसे ही आप पी डी एफ डाउनलोड करोगे तो आप आ जाओगे इस पेज पे। देखो मैं आपको दिखलाना चाहता हूं इस पेज को, देखो माफ कीजिएगा, देखिए जैसे आप इसको क्लिक करोगे तो आपको डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। डाउनलोड होते ही एक पी डी एफ आपके सामने खुलकर आएगा। यहां पर देखिए, यहां पर साफ साफ लिखा गया था कि पंचायती राज विभाग द्वारा तकनीकी सहायकों के पद पर जो काउंसलिंग की तिथि है वो सत्रह नवंबर दो हज़ार अठारह शनिवार को होनी थी। तो आज ये हुआ है काउंसलिंग। और हम बताना चाहेंगे कि जो इसका जो मंगलवार को जो यानी कि बीस नवंबर को जो काउंसलिंग होने वाला है वो सह I T सहायक के पदों के लिए यानी कि लेखापाल के सहायक जो सहायक I T सहायक हैं उनके लिए काउंसलिंग होगी। तो दोस्तों आज जो काउंसलिंग हुई है उसका जो एक्सपीरियंस लिया है कैंडिडेट्स ने, जितने भी कैंडिडेट का आज काउंसलिंग था उन्होंने बताया है कि जो राज्य सरकार के सात निश्चय के अंतर्गत मुख्यमंत्री जो ग्रामीण पेयजल निश्चय योजना है उसके अकॉर्डिंग बहुत सारे ऐसे प्रश्न तो नहीं पूछे गए हैं, बस डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किए गए हैं।
और ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कौन कौन से थे ये सब चीज़ बताते हैं हम आपको। उससे पहले बता दें कि जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कर रहे थे वो लोग, वो कोई बड़े पदाधिकारी नहीं थे, वो बहुत ही आ, कह सकते हैं कि एक एम्प्लॉय थे, एक कर्मचारी थे जो काउंसलिंग आज ले रहे थे। जबकि पहले ही बोला गया था कि पदाधिकारी जो होंगे आपके जिले के वो काउंसलिंग में शामिल होंगे, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ है। आज के काउंसलिंग में ऐसा बताया गया है जो भी कैंडिडेट ने आज काउंसलिंग दिया है। जी हाँ दोस्तों, और आपको बता दें कि कौन कौन से जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे लगे थे आज के वहाँ पर वेरिफिकेशन में। तो सबसे पहले आपका मैट्रिकुलेशन, जी हाँ, आपके टेंथ का जो मार्कशीट है वो वहाँ पर मांगा गया। और आपको क्या क्या ले जाना है ये सारी चीज़ें बताएंगे, वीडियो में बने रहिएगा। बस जानिए क्या क्या वहाँ पे बातें हुई हैं और क्या क्या चर्चा हुआ है आज के इस सिनारियो में, तो इन सब के बारे में हम वहाँ पे आपको बताएंगे अभी। तो देखिए, पहले तो आपको क्या क्या ले जाना है, आपका टेंथ का मार्कशीट, तो अगर आपने ट्वेल्थ दिया है तो ट्वेल्थ का मार्कशीट, अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो उसका मार्कशीट, क्योंकि इन तीनों का मार्कशीट अनिवार्य है वहां पर। अपना ट्रांसफर सर्टिफिकेट नोट करते जाइएगा, आपका टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, ग्रेजुएशन का मार्कशीट और जो ग्रेजुएशन का करेक्टर सर्टिफिकेट है, करेक्टर सर्टिफिकेट है वो ले जाना था आपको वहां पे। और क्या ले जाना था आपको तो बता रहे हैं, जैसे कि अगर आपने डिप्लोमा किया है, ठीक है, तो डिप्लोमा का सर्टिफिकेट भी वहां पे मांगा गया। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिप्लोमा नहीं किए थे, तो उनका टेंथ के मार्कशीट के बेस पे ही उनका एज कैलकुलेशन किया गया, उनका परसेंटेज कैलकुलेटर पे वहां कैलकुलेट किया जा रहा था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वहां पे प्रोसीजर हो रही थी। तब अब आपको लेकर क्या जाना है वहां पे इन सब चीज़ों में, जो कि बीस नवंबर को जिनका काउंसलिंग होने वाला है, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, आप काउंट करते जाओ, मैं बोलता जाऊंगा, आप लिखते जाना, ठीक है। तो पहली चीज क्या है कि आपका पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए तीन, ठीक है। दूसरी चीज, आपको टेंथ का मार्कशीट होना चाहिए ओरिजिनल और एक कॉपी, ठीक है, फोटो कॉपी की बात कर रहे हैं, ठीक है। वहीं पर ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए, उसका भी मार्कशीट होना चाहिए और उसका भी कॉपी होना चाहिए, ओके। तीसरी चीज क्या है कि अगर आपने डिप्लोमा किया है, ठीक है, तो डिप्लोमा किया है तो उसका भी मार्कशीट होना चाहिए और उसका भी फोटोकॉपी होना चाहिए। और आपको लेकर जाना है वहां पर दो फाइल ऐसे, ठीक है, दो फाइल जिसमें कि एक में ओरिजिनल सर्टिफिकेट होंगे आपके और एक में आपके जो फोटोकॉपी के सर्टिफिकेट होंगे वो रखने हैं, ठीक है। क्या क्या ले जाना है, फोटो, टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट, ग्रेजुएशन का मार्कशीट, डिप्लोमा किया है अगर आपने तो उसका मार्कशीट, क्योंकि आज जो काउंसलिंग हुआ था वो Technical Assistant का हुआ था और जो बीस नवंबर को होगा वो होगा आपका लेखापाल सहायक का, ठीक है। तो आपको उसके अकॉर्डिंग जो भी, जैसे कि लेखापाल में तो कॉमर्स वाले भी कैंडिडेट हैं, तो अपने जो भी ग्रेजुएशन में जिन्होंने कॉमर्स किया है, आईकॉम में कॉमर्स से किया है, उन सबका सर्टिफिकेट और उसका एक फोटोकॉपी साथ ही साथ आपको लेकर जाना होगा वहां पर। अब रही बात वहां पर जो लोग काउंसलिंग कर रहे थे वो लोग कौन थे, तो कैंडिडेट से मैंने पूछा कि वो क्या वो जिला पदाधिकारी थे, यानी कि एस डी एम वगैरह या डी एम वगैरह थे क्या, तो उन्होंने साफ साफ बताया कि नहीं सर, वो एक कर्मचारी थे, बिहार सरकार की तरफ से आए हुए थे और उन्होंने कोई क्वेश्चन नहीं पूछा है हमसे, इंटरव्यू नहीं हुआ है, सिंपल बस नाम पता पूछा गया है और जो भी आ, उनके आ, जो डॉक्यूमेंट थे और रिज्यूमे था उनका, आपको रिज्यूमे भी लेकर जाना है अपना एक, ठीक है। तो रिज्यूमे के अकॉर्डिंग आपसे वो सवाल पूछ रहे थे, बस सिंपल सा, कहाँ से हो आ, और क्या क्या सर्टिफिकेट है, ये सारी चीज़ें दो। एक ओरिजिनल सर्टिफिकेट भी देखा इन लोगों ने, तो तीन लोगों की या चार लोगों की पैनल बैठी हुई थी जगह जगह पे, ठीक है। तो ये लोग उनका काउंसलिंग कर रहे थे, ठीक है। उसके बाद काउंसलिंग होते ही इनसे बोला गया कि जिनका भी जो वहाँ पे वैलिड थे, जिनका ड्यूली रजिस्टर्ड कैंडिडेट में नाम था, उनका नाम नोट कर लिया उन लोगों ने। और नाम नोट करने के बाद ही उन्होंने क्या किया कि अपना सारा का सारा डॉक्यूमेंट जो फोटोकॉपी था वहाँ पे एक जमा लिया और ओरिजिनल इनके पास रहा। तो हो सकता है कि बीस नवंबर को भी आपके साथ ये सारी चीज़ें लेकर जानी होंगी वहाँ पर। अब रही बात कि आपसे वहाँ पे जो सवाल पूछे गए वो कौन कौन से थे, तो इनसे सवाल बस इनके नाम, पता और मार्कशीट के बारे में ही पूछा गया, कहाँ से टेंथ ट्वेल्थ किया, ये सारी चीज़ें पूछी जा रही थी और कितने परसेंटेज एक एक कैलकुलेटर लेके बैठे हुए थे, उन्होंने कैलकुलेट किया है सारी चीज़ों को, एज को कैलकुलेट किया है कि कहीं एज एक्सीड तो नहीं कर रहा है। तो ये सारा प्रोसीजर जो है आपका हो रहा था एग्जाम में। तो दोस्तों अगर आपका जो एग्जाम है, अगर आपका माफ़ कीजिएगा काउंसलिंग है जो बीस नवंबर को होने वाला है, उसमें मैंने जो जो चीज़ें आपको बताई हैं वो डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा कि क्या क्या चीज़ें आपको वहाँ पे ले जानी होंगी। देखिए, क्योंकि लेखापाल का है बीस नवंबर को, तो उसमें मास्टर डिग्री भी मांगा था, याद होना चाहिए आपको। तो आ, आपका टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और एम कॉम, ठीक है, एम कॉम वाले हैं होंगे, क्योंकि जो एम कॉम वाले हैं उनको बीस बीस नंबर जो बोनस नंबर दिया गया था उसको भी कैलकुलेट किया जाएगा उस दिन जो मंगलवार को होगा। पासपोर्ट साइज फोटो ले जाना है, अपना एक आईडी प्रूफ ले जाना है जो फोटो होना चाहिए आपका उस पर, ठीक है, उसका भी फोटो कॉपी चाहिए, ओरिजिनल चाहिए, वहाँ पे चेक करेंगे, फिर उसके बाद ही आपका काउंसलिंग किया जाएगा। दोस्तों फिर से बता दें कि बिहार पंचायती राज्य विभाग है, इसके अंतर्गत, जी हाँ दोस्तों, इसके अंतर्गत जो ये आपका संविदा के ऊपर लेखापाल सहायक और I T सहायक का जो वैकेंसी चल रहा था उसी के रिगार्डिंग ये न्यूज़ दी गई है आपको, और सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बता दी हैं कि क्या क्या काउंसलिंग में पूछी गई है और क्या क्या काउंसलिंग हुई है। तो आपको घबराना नहीं है, बीस तारीख को जिसका भी है काउंसलिंग वो जाकर अटेंड करें और फिर आप हमें कांटेक्ट करके भी ज़रूर बताएं। और एक चीज़ और मैं सूचना में बताना चाहूँगा कि अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं तो आप नकली डॉक्यूमेंट्स यानी कि फोटोकॉपी को ओरिजिनल बनाकर ना लेकर जाएं वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर बहुत ही लोग ऐसे पकड़े गए हैं जिनके पास फर्जी सर्टिफिकेट भी थे, तो उन उन सब लोगों को वहाँ पे रिजेक्ट किया गया है। ये न्यूज़ है, मैं बताऊंगा उसके बारे में, एक और वीडियो बनाऊंगा कौन कौन से ऐसे लोग पकड़े गए हैं वहाँ पे, क्या दस्तावेज ले गए थे जिसके चलते उनका काउंसलिंग से रिजेक्ट कर दिया गया है। ठीक है, तो फर्जी नहीं थे पर कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स नहीं थे उनके पास जो वहाँ पे मांगे गए थे। इनके अलावा ठीक है, जैसे कि टेक्निकल का था आज असिस्टेंट का, तो Technical Assistant में जिन लोगों के पास उनकी टेक्निकल डिग्री का नहीं था, जैसे डिप्लोमा वगैरह का, वो फर्जी सर्टिफिकेट बनाकर लेकर आ गए थे, तो उनको रिजेक्ट कर दिया गया है वहाँ से। तो दोस्तों आप ऐसा काम ना करें, जो है आपके पास वही लेकर जाएं अगर आप सक्षम हैं इस जॉब के लिए तो ठीक है। तो लेखापाल सहायक के लिए आपको मैंने बता दिया क्या क्या लेकर जाना है। वैसे मैं डिस्क्रिप्शन में भी सारी चीज़ें लिख दूंगा, आप एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही था। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसे ही इसका अपडेट कुछ आता है मैं आपको फिर से एक वीडियो बना के दूंगा, इसके बारे में सारी चर्चा करूंगा। और सेकेंड काउंसलिंग भी हो सकती है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये पहली काउंसलिंग है, सेकेंड काउंसलिंग का भी लिस्ट आ सकता है क्योंकि बहुत सारी वैकेंसी अभी रह चुकी है, बहुत सारे लोग जगह बताए जा रहे हैं कि पोस्ट भरे नहीं जा पाएंगे, बहुत कम स्टूडेंट जुट पाए हैं। ठीक है, तो हो सकता है कि सेकेंड काउंसलिंग का भी लिस्ट आए, तो अभी इसके बारे में चर्चा करेंगे बाद में, पहले ये काउंसलिंग हो जाए जो मंगलवार को है, उसके बारे में भी हम बताएंगे आपको। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही था, धन्यवाद।